जय माई की भैया जी, हमारा नाम है Devesh. दोस्तों, आप सभी से निवेदन है, आग्रह है, जीवन में एक बार एक बार जरूर आराधना कीजिए, उपासना कीजिए चार्ट महालक्ष्मी जी की। आपके ऊपर निश्चित रूप से पक्का जानिए धन धान्य की बारिश अवश्य होगी, और अगर ना हो तो आप हमारा नाम बदल दीजिएगा। इसी बीच दोस्तों एक आइए बहुत अच्छी खबर। अच्छी खबर यह है कि भारत सरकार ने चावल के एक्सपोर्ट के ऊपर लगा दिया है 20% का export टैक्स। अब ये जो घटनाक्रम हुआ है उसके भारत को तीन चार प्रमुख लाभ हैं, उनकी हम चर्चा करते हैं। पहला लाभ तो यह है कि भारत ने ये जो export टैक्स बढ़ाया है उसके कारण हमारा जो चावल है वो दुनिया के मार्केट में महंगा बिकेगा। हमारा चावल महंगा बिकेगा तो लोग खरीदेंगे नहीं, खरीदेंगे नहीं तो हमारे देश में चावल की सप्लाई बढ़ जाएगी, सप्लाई बढ़ती है तो कीमतें नीचे आती है। तो हाल के कुछ दिनों में जो चावल के दाम ऊपर चढ़े हैं उनको नीचे लाने में मदद मिलेगी, चावल के दाम अब काबू में आ जाएंगे। ये था पहला लाभ। दूसरा लाभ यह है कि सरकार की कमाई बढ़ जाएगी। सरकार चूंकि अब 20% का export टैक्स लगा रही है इसलिए उनकी कमाई तो बढ़नी ही बढ़नी है। विदेशी लोग अगर हमारा महंगा चावल खरीदते हैं तो भैया सरकार के तो बल्ले बल्ले हो जाएंगे। अगर विदेशी लोग नहीं भी खरीदते हैं, कम भी खरीदते हैं, तो सरकार ने जो export टैक्स बढ़ाया है उसके कारण उनकी कमाई कम नहीं होगी। जितनी कमाई पहले हो रही थी उतनी कमाई अब होगी। ये सरकार को दूसरा लाभ हो गया। तीसरा लाभ क्या है? तीसरा लाभ दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है भैया राइस कार्टेल का। दोस्तों इस पूरे घटनाक्रम को हमने हमेशा से कवर किया है, बार बार कवर किया है, और हम सभी की एक बात पर आम सहमति थी भैया जी। वो बात कहा थी? वो बात यह थी कि हम सभी जो देश हैं, जो चावल के प्रमुख उत्पादक देश हैं, उन्होंने गठजोड़ बनाना चाहिए। हमारे बीच में भी राइस कार्टेल होना चाहिए, ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार खाड़ी के देशों के बीच में है कच्चे तेल का कार्टेल। तो थाईलैंड और वियतनाम बड़े दिनों से फड़फड़ा रहे थे, बेचैन हो रहे थे। वो कह रहे थे कि भैया हमारा राइस जो है महंगा पड़ता है, हमें महंगे दाम पे बेचना है जाए, लेकिन हमारा महंगो चावल कोई खरीद ही नहीं रहा। तो भारत ने अभी जो export टैक्स लगाया है उससे हमारा चावल हो गया महंगा। पहले हम सस्ते दाम पर बेच रहे थे अपना चावल, अब चूंकि हमारा चावल महंगा हो गया है तो वियतनाम वाले भी बेच पाएंगे अपना चावल। इससे क्या हुआ, राइस प्रोड्यूसिंग कंट्रीज के बीच में बनेगा संगठन। अब हम लोग तय करेंगे कि हमारा चावल ग्लोबल मार्केट में किस दाम पर बिकेगा, हमें महंगा बेचना है, कम बेचना है, ताकि हमारा लाभ ज्यादा हो। चौथा लाभ यह है कि इससे हमें धंधा सिखाने का मौका मिलेगा। हम किसको धंधा सिखाएंगे? खाड़ी के देशों को। खाड़ी के देशों की दादागिरी चलती है भाई साहब, जब उनको प्रोडक्शन काटना है काट देते हैं, जब बढ़ाना है तो बढ़ा देते हैं। पूरी दुनिया उनकी दया पर निर्भर है। हम जो है कच्चा तेल इतनी मात्रा में खरीदते हैं तो हमारी दयनीय स्थिति क्यों होना चाहिए? गुरु हमारे पास खरीदार की ताकत है। अगर आप हमारी खरीदारी की ताकत नहीं मानते हो तो अब हम अपनी बेचने की ताकत दिखाएंगे। और भारत ने वही किया है, चावल के ऊपर 20% का export टैक्स लगा के अब हमारा चावल खाड़ी के मार्केट में और दुनिया के मार्केट में महंगा हो जाएगा। और इस प्रकार भारत ने दुनिया को दिखा दिया है कि यदि आप हमें महंगा दाम बेचोगे गुरु, तो भैया हम भी बेवकूफ थोड़े ना हैं, हम भी अपना माल महंगे दाम पर बेचेंगे। पॉइंट सिंपल है। इसी बीच दोस्तों अगले रविवार को होने वाला है आत्मनिर्भर कोर्स का दूसरा सेशन। इस दूसरे सेशन में हम चर्चा करेंगे पुट की। पुट का जो हथियार था उसका आविष्कार इसलिए किया गया था ताकि पुट से हमेशा प्रॉफिट हो, हमेशा प्रॉफिट हो, उसी के लिए बनाया गया था ये। लेकिन इस हथियार का अगर आप सदुपयोग की जगह दुरुपयोग करोगे तो होगी दुर्घटना, घाटा लग जाएगा। लेकिन इसी हथियार का यदि आप सदुपयोग करेंगे तो आप रहेंगे सुखी, आपको पुट से हमेशा प्रॉफिट होगा। तो पुट के हथियार का सही इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है वो हम कवर करेंगे आगामी आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स के दूसरे सेशन में। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर कर लीजिए क्लिक क्लिक क्लिक। जितने जल्दी ज्वाइन करेंगे उतने ज्यादा फायदे में रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय श्री राम।